Good morning model stars. How are you students? कैसे हैं आप लोग? Fine, very good. Class fifth. आज मैं आपको हिंदी व्याकरण में chapter टू का सेकंड पार्ट लेके आए हैं। आपको मैंने कल स्वर पढ़ा दिया था, उसको लिखने के लिए भी होमवर्क भी दिया था। बहुत से बच्चों ने होमवर्क किया है, वेरी गुड हैं। आज आज मैं आपको व्यंजन लेके आई हूँ आपके लिए कि व्यंजन किसे कहते हैं, ठीक है। सभी बच्चे इसको रीड करिएगा, वरना आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आएगा, है ना। सब बच्चे इसको रीड करिएगा तभी आप लोग पता चलेगा स्वर किसे कहते हैं, व्यंजन किसे कहते हैं, है ना, भाषा किसे कहते हैं, वर्ण किसे कहते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हैं, है ना, जो मैंने आपको करवाया है। व्यंजन में सब लोग रीड करिए। व्यंजन स्वतंत्र नहीं होते, है ना, उन्हें आप स्वतंत्र रूप से नहीं बोल सकते, उनकी आप किसी की सहायता लेनी पड़ती है और मात्रा लगा के ही उनका उच्चारण करते हैं, ठीक। स्वतंत्र को स्वतंत्र नहीं होते, है ना। इसमें क्या लिखा है, इन्हें बोलने के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है और इनकी संख्या कितनी होती है, तैंतीस, यानी कि थर्टी थ्री होती है। व्यंजनों की संख्या कितनी होती है, थर्टी थ्री होती है, है ना। तो आपको पता होगा व्यंजन। फिर देखिए संयुक्त व्यंजन, दो भिन्न व्यंजनों के मेल से बने व्यंजन संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। दूसरे शब्दों में ये दूसरे शब्दों में दो या दो से अधिक व्यंजनों के बीच स्वर न रहने से जब वे आपस में मिलाकर लिखे या बोले जाते हैं तो वे संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं, ठीक है। जैसे देखिए क्या लिखा है, क हलंत प्लस श, तो क्या बना, छ, क्षत्रिय वाला, भिक्षा क्षमा, दिख रहा है ना। त त्र, जो आपका त्रा होता है वो दो व्यंजनों से मिलकर बना होता है। ये चार व्यंजन ऐसे होते हैं, श, ज्ञ, त्र और श्र। ये जो व्यंजन होते हैं वो आपके दो व्यंजनों से मिलकर बने होते हैं। जैसे छ से क्षत्रिय, ज्ञा से ज्ञानी, त्र से त्रिशूल, श से श्रमिक। दिख रहा है श का और श से मिलकर बना है छ, भिक्षा, कक्षा, क्षमा, है ना, ये ऐसे लिखते हैं ना। फिर जा, इया, ज्ञान, ज्ञा, संज्ञा, विज्ञान, ठीक। ता हलंत प्लस रा, त्र, तो दो व्यंजन मिले तब त्रा बना, तो उससे क्या शब्द बना, त्रिशूल, त्रिभुज। श हलंत प्लस रा, श्र, है ना, तो श्र बना, तो इससे कौन सा शब्द बना, श्रमिक और विश्राम, ठीक। इसे ही हम लोग संयुक्त व्यंजन कहते हैं। ये आपके चार होते हैं, ठीक है।
फिर आप देखिए द्वित्व व्यंजन, तो वित्व व्यंजन, दो समान या एक जैसे व्यंजनों से मिलकर बने व्यंजन को द्वित्व व्यंजन कहते हैं। ये आप लोग को लर्न करना होगा, है ना बच्चों। जब आप व्यंजन पढ़ोगे, व्यंजन किसे कहते हैं, हम्म, संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं, द्वित्व व्यंजन किसे कहते हैं, है ना। तो ये आपको लर्न करना पड़ेगा कि क्या होता है द्वित्व व्यंजन में। देखिए, दो समान एक जैसे व्यंजन को मिलाकर व्यंजन द्वित्व व्यंजन होता है। जैसे देखिए, का हलंत प्लस का क, पक्का चक्का, चा प्लस चा सच्चा बच्चा, जा प्लस जा लज्जा छज्जा, है ना। तो ये दो दोनों जो है व्यंजन एक जैसे ही है ना। ट ट मिट्टी पट्टी, त त कुत्ता पत्ता, म म चम्मच अम्मा। तो एक जैसे व्यंजन दिखाई दे रहे हैं, एक आधा है और एक पूरा है, ठीक है। ये आप लोग को समझना होगा, ठीक। फिर देखिए संयुक्ताक्षर, है ना। संयुक्ताक्षर किसे कहते हैं, ये भी एक प्रश्न बनेगा आप लोग के लिए। संयुक्ताक्षर किसे कहते हैं, और ये आप लोग को पता होना चाहिए। लर्न करिएगा सभी बच्चे, इसको पढ़िएगा, रीड करिएगा, ठीक है। दो अलग अलग व्यंजनों के मिलने से बने अक्षर संयुक्त अक्षर कहलाते हैं, है ना। अलग अलग व्यंजन से बने अक्षर जो होते हैं, क प्लस या क्या क्यारी, प प्लस या प्यारा प्यास, ता प्लस या आधा ता फिर या। जो हलंत वाला है, जिसके नीचे हलंत लगा है, जैसे का के नीचे लगा है, पा के नीचे लगा है, ता के नीचे जो हलंत लग रहा है, दिख रहा है सभी बच्चों को, तो वो आ आधा हो जाएगा। हम लोग क्या लिखेंगे उसे, आधा लिखेंगे, पूरा नहीं लिखेंगे। और या जिसके नीचे हलंत नहीं लगा है, देखिए क के नीचे हलंत है, या के नीचे हलंत नहीं है, तो आधा क्या पूरा या, तो क्या बना क्या, क्यारी, प्या, प्यारा, प्यारी, प्यास, है ना, त्य, त्योहार, त्याग। तो ये सब आपको समझना पड़ेगा, लर्न करना पड़ेगा कि हर किसी की परिभाषा दी हुई है, व्यंजन की, संयुक्त व्यंजन की, द्वित्व व्यंजन की, संयुक्ताक्षर की, सब आपको लर्न करना पड़ेगा, ठीक है। फिर देखिए आप लोग, जब रा स्वर रहित होता है तब रा आगे आने वाले व्यंजन के ऊपर के रूप में लगाया जाता है, है ना। दिख रहा है ना सभी लोग को कैसे लगाया जा रहा है रा, जब स्वर रहित होता है, है ना, उसमें कोई भी स्वर नहीं देखेंगे आप, है ना, व्यंजन होता है, स्वर नहीं होता है, तब जो आप रा लगाओगे वो ऊपर की तरफ लगाओगे। जैसे लिखा है का प्लस रा हलंत प्लस म, कर्म, स्वर नहीं आया, व्यंजन आया। श प्लस रा हलंत प्लस म बराबर शर्म, है ना। तो इससे आपको अंडरस्टैंड करना होगा, समझना होगा कि जब स्वर रहित कोई स्वर रहित होता है, जब रा स्वर स्वर रहित होता है, है ना, रा जब बोलेंगे और उसके बाद स्वर नहीं है, तब वो रा आप लोग कहाँ लगाओगे, ऊपर लगाएंगे, है ना।
फिर नेक्स्ट देखिए पेज पे आइए सभी बच्चे। बुक ओपन करके सभी लोग देखिए ध्यान से जो मैं पढ़ रही हूँ, ठीक है? मोबाइल में इतना समझ में नहीं आएगा, इसलिए आप लोग को बुक खोल के उसको समझना होगा जो मैं समझा रही हूँ। फिर देखिए, जब रा स्वर के बिना व्यंजन के बाद हो, है ना तो उस व्यंजन की खड़ी पाई के साथ रा पदेन के रूप में लिखा जाता है है ना? दिख रहा है सभी बच्चों को? का हलंत प्लस रा प्लस मा क्रम। लिखा है, जब रा स्वर के बिना व्यंजन के बाद आए मतलब इसमें भी स्वर नहीं होगा, लेकिन ये व्यंजन के बाद आएगा, ठीक? तब आप ये रा कहाँ लगाएँगे? नीचे की तरफ़, है ना? दिख रहा है ना? उ प्लस मा हलंत प्लस रा उम्र, रा नीचे आ गया, है ना? दिख रहा है सभी बच्चों को? ऐसे ही जब आप लोग को थोड़ा याद करना होगा कि जब भा के नीचे हलंत हो, प्लस हो और रा लिखा हो, प्लस म लिखा हो, तो आप भरम तो लिखोगे नहीं, है ना? भ्रम ही लिखोगे ना। रा कहाँ चला जाएगा? नीचे। प प्लस रा प्लस णा प्रण, है ना? जब नीचे हलंत लगा है तो उसके बगल में आप देख रहे हैं रा लिखा हुआ है, तो जब हलंत लगा है तो उसके बगल में रा है, तो आप ये रा कहाँ जाएगा? नीचे। ठीक है, देखिए इसमें लिखा है बिना खड़ी पाई वाले स्वर रहित व्यंजन ट ड के साथ रा पदेन के रूप में लिखा जाता है। ट और डा के साथ, देखिए हमेशा देखा होगा आपने, ट हलंत प्लस रा प्लस का ट्रक, ड र म ड्रम, ठीक। रा स्वर रहित में से इस प्रकार लिखा जाता है। ठीक है, देखिए अगर स्वर रहित रा है, स्वर सहित रा है तो वो कैसे लिखा जाएगा? रा हलंत प्लस आ प्लस सा रस, है ना। ये स्वर आया ना आ, दिख रहा है सबको फोर्थ नंबर पे। देखिए रा प्लस आ, रा हलंत प्लस आ प्लस सा, तो ये रा में हलंत लगा और उसके बाद क्या लिखा है? स्वर आ, तो ये रस बन जाएगा, है ना। रा हलंत प्लस आ प्लस मा राम, है ना, बड़ा आ लिखा है तो ये स्वर है, तो ये क्या हो जाएगा? राम हो जाएगा, है ना। इतना आप लोग उसको रीड करिएगा। वर्ण विच्छेद में देख लीजिए आप लोग, विच्छेद का अर्थ है अलग करना। शब्द के प्रत्येक वर्ण को अलग करना वर्ण विच्छेद कहलाता है, है ना। ये तो आप लोगों ने पता होगा कि अगर कोई शब्द है उसको प्लस के रूप में अलग अलग करके लिखा जाए स्वर और व्यंजन के साथ, तो वो क्या कहलाता है? वर्ण विच्छेद, है ना। ये पत, ये आप लोग को लर्न करना पड़ेगा कि वर्ण विच्छेद किसे कहते हैं। माता, अंकुर, ट्रक, शर्म, ये आप लोग उसको रीड करिएगा इतना हिस्सा। और आपका जो होमवर्क रहेगा ये वर्ण विच्छेद सब लोग पढ़िएगा कि कैसे हुआ ये वर्ण विच्छेद, है ना? एक एक चीज़ तो भी आपको समझ में आएगा। और जो होमवर्क है वो ये है, आपको कॉपी में करना है इसको, ठीक? कॉपी में करिएगा, ओके? इतना ये पार्ट, ठीक। निम्नलिखित शब्दों में उच्चारण के अनुसार अनुस्वार और अनुनासिक चिन्ह लगाओ। मैंने आप लोगों को बताया था अनुस्वार और अनुनासिक चित्र चिन्ह कौन से होते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको आगे दिया हुआ है अनुस्वार और अनुनासिक चिन्ह, मैंने लिखने को भी दिया था और आप लोगों ने पढ़ा भी होगा। जैसे यहाँ लिखा है आनंद, तो ऊपर सिर्फ एक बिंदी लग जाएगी, और यहाँ लिखा है आंगन, तो यहाँ पे क्या लिखेगा, चंद्र बिंदी। जब एक सिंगल बिंदी होती है तो उसे अनुस्वार कहते हैं, ठीक है। और जब चंद्र बिंदी हम लोग लगाते हैं तो उसे हम अनुनासिक चिन्ह कहते हैं, ठीक। इतना तो आप लोगों को पता होगा कि चंद्र बिंदी कहाँ लगती है और बिंदी कहाँ लगती है। जैसे ऊँट लिखा है तो ऊँट में चंद्र बिंदी लगेगी ना, तो इस चंद्र बिंदी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, अनुनासिक चिन्ह, है ना। फिर यहाँ पे देखिए संतरा लिखा है, तो संतरे में सा पे ऊपर एक बिंदी लगेगी तो उसे हम क्या बोलते हैं, अनुस्वार, ठीक। इतना समझ में आया ना। इसको आप लोग कॉपी में करिएगा, ठीक है। और आप लोग कॉपी में क्या करेंगे, व्यंजन, ठीक है, व्यंजन करिएगा, संयुक्त व्यंजन, सबके ये संयुक्त व्यंजन आपको लिखना पड़ेगा, ठीक। आपको जब लिखोगे तभी याद होगा, ठीक है। व्यंजन किसे कहते हैं, व्यंजन किसे कहते हैं, ठीक है। संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं, इसको लिखिएगा। फिर देखिए दायित्व व्यंजन किसे कहते हैं, इसके सिर्फ दो ही उदाहरण आप लिखिएगा, ठीक। और संयुक्त अक्षर किसे कहते हैं, इसके आप दो, दो से तीन उदाहरण लिखिएगा, ज़्यादा मत लिखिएगा, ठीक है। इतना आप लोग कॉपी में करिएगा तभी आपको समझ में आएगा। ये जो है कॉपी में करना है। फिर उसके बाद ये वर्ण विच्छेद किसे कहते हैं, ठीक, ये आपको कॉपी में करना है। और ये वर्ण विच्छेद इतना हिस्सा अपने कॉपी में करिएगा और ये कॉपी में करना है। अनुस्वार और अनुनासिक, है ना, कंघी खांसी में चंद्रबिंदी लगेगी और इसी चंद्रबिंदी को हम लोग क्या बोलते हैं, अनुनासिक, ठीक। सबको पता है ना कहाँ पे कौन सी बिंदी लगेगी और चंद्र बिंदी लगेगी। सब बच्चे अच्छे से करिएगा, सबको मालूम है, ठीक। इसको आप कॉपी में करिएगा अपने आप, ओके। इतना रीड करिएगा तभी आपको समझ में आएगा। Okay class, thank you.